दोस्तों सर्दिया शुरू होते ही होट और एडियों का फटना पालों में डेंडरफ और स्किन ड्राय होने जैसे समस्या शुरू हो जाती हैं इसलिए इस समय तवच्चा को खास दिखबाल की जरूरत होती है सौफ्ट और ग्लोइंग स्किन के लिए इस मौसम में कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है चलिए आज हम जानते हैं बिंटर में स्किन केर से जुड़े मित और उनकी सच्चाई के बारे में सबसे पहला मित्य है कि कम क्रीम यूज करने से इसकिन ड्राए हो जाती है लेकिन फैक्ट की माने तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है क्रीम कम वा ज़ादा लगाने से इसकिन की ड्राएनेस पर कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ता दरसल ठंड के कारण इसकिन के अंदर blood circulation slow हो जाता है इससे body, serum का production कम करने लगती है serum हमारी तेल ग्रंतियों से निकलने वाली एक oily चीज है जो हमारी skin को soft और shiny बनाने में help करती है winter में body temperature कम होने से serum skin के outer layer पर नहीं आ पाता जिससे हमारी skin dry हो जाती है दूसरा मिथ्या है कि ठंड का सीधा असर epidermis पर पढ़ता है जी हाँ यह सच है कि winter का सबसे ज़्यादा effect skin की पहली परत यानि epidermis पर पढ़ता है dryness से epidermis पर सिकुडन आती है तो skin cells तूटने लगते है skin पर यहाँ change कुछ महिनों बाद ही लकीरों के रूप में दिखाई देने लगता है जिससे fine lines बन जाती है दोस्तों अगला मिथ्या है कि साबून या face wash से skin dry हो जाती है fact की माने तो जितनी बार आप अपनी skin को साबून या face wash से clean करते है वह उतनी ही dry हो जाती है लेकिन इसकी जगह यदि आप लेप का यूज करें तो ऐसा नहीं होगा इसके लिए दो चम्मच दूद और दो चम्मच चोकर मिलाकर paste बना ले और इसका यूज साबून की जगह करें इससे आपकी skin dry नहीं होगी इसके साथी सरसो, बादाम या olive oil से body की massage कर थोड़ी दिर धूप सेक कर गुनगुने पानी से नहा ले इससे ना सिब बाड़ी की खुशकी दूर होती है बलकि ठकान भी खत्म हो जाती है next myth यह है कि lipstick लगाने से lips crack नहीं होते लेकिन fact यह है कि ऐसी situation में lipstick का use बिल्कुल भी ना करें इससे बचने के लिए petroleum jelly या lip cream का use करें antiseptic lip balm लगाना भी फैदे मन रहेगा last myth यह है कि सर्दी खत्म होने के साथी dandruff भी खत्म हो जाता है लेकिन fact की माने तो ऐसा नहीं है अगर आप dandruff पर control नहीं करते तो मौसम चाहे जो भी हो यह problem बढ़ती जाती है dandruff दूर करने के लिए anti dandruff shampoo का use करें इसके अलावा बेसन, मुलतानी मिट्टी और निबू का रस मिलाकर इससे बालों को धोए तो दोस्तों यदि जानकरी पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने family members और friends के साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को भी subscribe करना ना भूलें